स्थानीय प्रयागराज में रविवार को विश्व हिंदू परिषद व बजरंग दल द्वारा अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि में बनने वाले भव्य मंदिर निर्माण हेतु छत्तीसगढ़ के प्रयागराज राजिम से भगवान राजीव लोचन मंदिर की पावन माटी और महानदी त्रिवेणी संगम का पवित्र जल लेकर भेजा गया। पौराणिक कथाओं के मुताबिक भगवान श्री राम ने माता सीता व भाई लक्ष्मण के साथ वनवास के समय कुछ समय इन्हीं दंडकारण्य के क्षेत्र में बिताए थे। आज भी माता सीता के हाथों से निर्मित कुलेश्वर महादेव की अलौकिक शिवलिंग यहाँ स्थापित है। यही कारण है कि छत्तीसगढ़ के प्रयागराज के नाम से प्रसिद्ध राजिम से अयोध्या में बनने जा रहे भव्य श्री राम मंदिर के लिए महानदी का पवित्र जल व मिट्टी भेजी गई। इस पुनीत कार्य में आर एस एस के प्रांत सह कार्यवाहक गोपाल यादव, एकल अभियान के राजीव अंचल प्रमुख प्रदीप सोनी, रमेश पहड़िया ने नवापारा राजिम सहित सभी प्रदेश के हिंदूवादी जनों की ओर से श्री राजीव लोचन की पूजा अर्चना कर मिट्टी एवं त्रिवेणी संगम के पवित्र जल को लेकर बजरंग दल प्रांत सुरक्षा प्रमुख तुषार कदम, राजीव विभाग के सह संयोजक श्रेणिक जैन, आकाश जैन, जिला उपाध्यक्ष विहिप धनंजय हरित, जिला संयोजक पुरुषोत्तम दुबे, पंडित ऋषि तिवारी, राजीव नगर संयोजक कैलाश कंडरा, श्रृंगेश्वर बजरंग दल संयोजक मुकुल यदु को सौंपा। छत्तीसगढ़ की ढाई करोड़ जनता के आस्था के प्रतीक यह पवित्र जल व मिट्टी डाक सेवा द्वारा अयोध्या पहुंचाया जाएगा। इस दौरान बड़ी संख्या में दोनों शहरों के आम नागरिक भी बड़ी संख्या में उपस्थित रहे। D N X T V के लिए नवापारा राजिम से विश्वेश्वर हिरवानी की रिपोर्ट।
हाँ भी आज के कार्यक्रम के बारे में बताएंगे आप।
विश्व हिंदू परिषद एवं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के कार्यकर्ताओं के द्वारा श्री राम जन्मभूमि अयोध्या में जो भव्य मंदिर का निर्माण होने वाला है, उसके लिए छत्तीसगढ़ के प्रयागराज राजिम से त्रिवेणी संगम से पवित्र जल एवं श्री राजीवलोचन मंदिर के प्रांगण से पवित्र मिट्टी अयोध्या के लिए भेजने भेजने के लिए यहाँ पर आज कार्यकर्ता उपस्थित हुए हैं और यह मिट्टी और जल यहाँ से अयोध्या के अयोध्या में श्री राम जन्मभूमि ट्रस्ट के लिए भिजवाया जा रहा है।
कैसे भिजवाया जाएगा?
ये यहाँ से डाक विभाग के द्वारा, कोरियर के द्वारा यहाँ से भिजवाया जाएगा और वहाँ इस मिट्टी और जल से मंदिर का निर्माण प्रारंभ होगा।
आपका नाम?
मैं तुषार कदम, प्रांत सुरक्षा प्रमुख, बजरंग दल छत्तीसगढ़।